हेलो दोस्तों, कैसे हो सभी? अ, मैं रामनिवास एक बार फिर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं pipe & cistern यानी पाइप और टंकी, और उसमें आपने, अ, लास्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर 1 टू 25 तक के सॉल्यूशन देखे थे। आज हम इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 26 टू 50 तक के सॉल्यूशन देखने वाले हैं। तो चलिए आज की क्लास का पहला क्वेश्चन और आपके सामने, और मुझे फटाफट इसका आंसर बताइए क्या होगा भाई। ठीक है, चलिए इसमें दिया गया tap A can fill a empty tank alone in 6 hours. Tap B alone can empty the same tank when filled in 8 hours. If they are op-, uh, opened in alternate hours starting with A, then in how much time will tank be full for the first time? कह रहा है एक खाली टंकी को नल ए अकेले 6 घंटे में भर सकता है, उसी टंकी को नल बी अकेले 8 घंटे में खाली कर सकता है। इसका मतलब आपके पास में सिंपल सा है कि भाई ए नल है वो 6 घंटे में टंकी को भर सकता है, बी नल है जो 8 घंटे में टंकी को खाली कर सकता है। ठीक है, ये खाली कर रहा है और ये भर रहा है। यदि उन्हें ए से शुरू करते हुए वैकल्पिक घंटों में खोला जाता है तो भाई कुल मिला के हमें देखना पड़ेगा ना कितने लीटर की है, तो 24 यानी 24 लीटर की वो टंकी है। ठीक है, कितने लीटर की है? 24 लीटर की। ठीक है, इनका जो एलसीएम हमने लिया ये 4 है और ये 3 है। अब एक बात बताइए, इनको अल्टरनेट आवर्स में खोला जाता है तो टैंक पहली बार कितने समय में भर जाएगा, टैंक को भरने में कितना टाइम लगेगा? भाई बहुत सिंपल क्वेश्चन है, क्वेश्चन जरा समझना इसको। आपसे बोला गया कि पहले ए को, उसके बाद में आपको बी को। ठीक है, अब एक चीज ध्यान में रखना, ये भरेगा ये खाली करेगा, ये 4 भरेगा ये 3 खाली करेगा, तो प्लस का 4 माइनस का 3, कुल मिला के 1 लीटर पानी जा रहा है। कितने घंटे में? 2 घंटे में। अब 2 घंटे में 1 लीटर ही पानी जा रहा है। जो ही ए ने ओपन किया, ए ने 4 लीटर पानी डाला तो बी ने 3 लीटर पानी निकाल दिया, तो नेट हमारे पास में पानी कितना आ गया आपने कहा सर 1 लीटर। ठीक है, अब एक बात बताइए, ऐसे करते करते मैं जब जाऊं लगभग कितने, अ, किसके पास जाऊं, अ, 24 करूं, तो 24 करूं तो भाई मैंने ये देखा कि मैं एक बार 20 तक जाता हूं, तो 20 तक गया तो इसको मैंने 20 से मल्टीप्लाई किया है ना, तो इसको भी मैं किससे मल्टीप्लाई करूंगा, 20 तक। ठीक है भाई, 1 घंटे में आपका 2 घंटे में 1 लीटर जा रहा है, तो भाई ऐसे करते करते 24 लीटर की टंकी भरनी है, तो मान लो 20 लीटर तक पानी भरना हो तो मैं इसको 20 से मल्टीप्लाई कर दूं, तो यहां पर भी 20, 40 घंटे हो गए। 40 घंटे में टंकी में पानी कितना आ गया, 20 लीटर, 20 लीटर।
ठीक है, समझना बात को। यहां तक हम ए और बी की हम बात कर चुके, ए भर रहा है, बी खाली कर रहा है, ये प्रोसेस सारा चल रहा है। ठीक है, अब ये कह रहा है टंकी कब भरेगी, हमें टंकी भरनी है। ठीक है, और टंकी भर जाए हम आतो सारे क्या कर देंगे, बंद कर देंगे। क्लियर है। तो हमने ये देखा कि 40 घंटे है, हो चुके और 20 लीटर पानी टंकी में जा चुका। अब एक बात बताइए, ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका, तो अब एक बात बताओ, अब नंबर किसका है? अब नेक्स्ट जो ही 4 लीटर भरेगा, टाइम कितना, एक घंटा। एक घंटा जो ही एक्स्ट्रा टाइम आया और 4 लीटर इसमें भरते ही टाइम इसमें टोटल कितना हो गया, 24 लीटर। तो भर गई ना हमें, तो टंकी भर चुकी है, इसका मतलब टोटल टाइम कितना है, 41 आवर। क्वेश्चन अच्छा है, ठीक है, कितना है, 41 आवर। लेकिन कुछ लोग क्या करेंगे, हमने देखा एक लीटर पानी दो घंटे में 24 लीटर बनना है तो वो 48 करके आएंगे, सी ऑप्शन, जबकि आंसर हमारा क्या आ रहा है, डी ऑप्शन। तो गजब का क्वेश्चन है, एकदम आसान क्वेश्चन, फटाफट इसको देख लीजिए। क्लियर है। चलिए भाई अब नेक्स्ट क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन में बताइए हम क्या कर सकते हैं और क्या दिया गया है। Pipe A can fill empty tank in 10 hour, pipe B can fill the same tank when empty in 15 hour, and the pipe C can empty the same tank when completely full in 12 hour. Find the time taken to fill half the tank if all three pipes are opened sim, uh, simultaneously when the tank is empty. कह रहा है पाइप ए एक खाली टंकी को 10 घंटे में भर सकता है, पाइप बी उसी टैंक को खाली होने पर 15 घंटे में भर सकता है, पाइप सी उसी टैंक को पूरी तरह भरने पर 12 घंटे में खाली कर सकता है। टैंक के खाली होने पर तीनों पाइपों को एक साथ खोलने पर आधा टैंक भरने में समय ज्ञात कीजिए। सबका इंडिविजुअल टाइम दिया गया। ये सेम जो टॉपिक है ये आपका टाइम एंड वर्क वाले प्रोसेस पे ही चल रहा है। ठीक है, अब देखिए टैंक जो ए है वो 10 घंटे में भर सकता है, टैंक बी है वो खाली होने पर 15 घंटे में भर सकता है, टैंक सी है वो जो पाइप सी है वो टैंक को पूरी तरह से भरने पर 12 घंटे में खाली कर सकता है। ये खाली करने वाला है, अब चाहे भरने वाला हो चाहे खाली करने वाला हो, भरेगा तो उसी टंकी को, खाली भी उसी को करेगा, है ना, तो कोई ज्यादा इस पे फर्क नहीं पड़ेगा। जो दिया उसके अकॉर्डिंग आप चलते रहो। आपने इनका एलसीएम कितना लिया, 60 लीटर, ये कितना हो गया 6, ये 4 और ये कितना हो गया आपका 5 हो गया। अब एक चीज बताना इसमें, सिंपल सी बात है, ये भरने वाले और ये खाली करने वाला, ओके, इनकी एफिशिएंसी है, ये दक्षता है। आपसे पूछा है टैंक के खाली होने पर तीनों को एक साथ खोलने पर आधा टैंक भरने में कितना समय, आधा कितना, इसका आधा।
कितना भरना है? 30 लीटर हमें भरना है, 30 लीटर। अब एक बात बताइए जरा, मुझे भरना है 30 लीटर, तो जब 30 लीटर आपको भरना है तो आप यहां पर इनकी एफिशिएंसी देखिए जरा, तीनों को साथ में आपने ओपन किया है, तो मैं टाइम निकालूं तो मैं कहूंगा 30 एट ए टाइम जब 6 जा रहा है, 4 जा रहा है, तो माइनस का 5 आ रहा है, तो नेट हमारे पास में कितना आ रहा है 30 अपॉन 5, यानी कितना 6 आवर. 6 घंटे में वो टंकी आपके भर जाएगी। ठीक है भाई, 6 घंटे में टंकी आधी है ना, आधी पूछे तो आधी भर जाएगी अगर आप सबको एक साथ ओपन कर लेते हो तो। ओके, क्लियर है, समझ में आ गई बात? सिंपल क्वेश्चन है, एकदम आसान आसान क्वेश्चन है। अब देखिए आपसे बोला है नेक्स्ट क्वेश्चन में, three pipe D E F can fill a tank in 6 minute, 8 minute and 12 minute respectively. All the pipes are opened simultaneously and the pipe D and E are closed 3 minutes before the tank is full. Okay, in how much time will the tank be full? तीन पाइप DEF एक टैंक को क्रमशः 6 मिनट, 8 मिनट, 12 मिनट में भर सकते हैं। ये D है जिसमें क्या दिया गया भाई 6 मिनट, ओके, यहां पर कितना है 6 मिनट, और उसके बाद ई है उसमें कितना है 8 मिनट, और इसके बाद में एफ है उसमें कितना है 12 मिनट। क्लियर। अब एक बात बताइए, टैंक एक्चुअल में है क्या, कितने लीटर का है? तो इसके लिए हमने देखा 6 8 और 12 से डिविजिबल हो 24 लीटर, हमने ऐसा मान लिया। तो जब 6 मिनट में वो भर रहा है तो इनकी एफिशिएंसी कितनी है 4, इसकी कितनी 3, इसकी कितनी 2। अब आपसे बोला है सभी पाइप एक साथ खोले जाते हैं, सबको खोला गया है, और कह रहा है फिर पाइप डी और ई को टैंक भरने से 3 मिनट पहले बंद कर दिया जाता है। एक बात बताओ मुझे कि ये वही केस है सेम कि जब डी और ई काम करने से मना कर देते हैं पहले, कब? जब काम कंप्लीट होता है उससे पहले, तब हम क्या करते थे? तब आपने कहा सर हम ये काम करते थे, क्या काम करते थे? तो टंकी को कितने समय में भर जाएगी। इसका मतलब क्या है, मैंने कहा था कि 24 जो यहां पर इनकी जो वर्क है, जो काम है, जो लीटर है, जो कैपेसिटी है, उसके अंदर जो पहले बंद हो रहे हैं उनका वो इतना भर सकते थे तो उनको रखो उसके अंदर। डी और ई 3 मिनट पहले बंद कर दिया, तो मैं डी और ई को ना बंद करता तो 3 मिनट में ये कितना करता, 12 लीटर ये भरता, 3 मिनट में 3 इंटू 3 ये करता। क्लियर है। नीचे कितना आ जाता, आप आपने कहा सर नीचे सभी की एफिशिएंसी को हम ऐड कर देते हैं। क्लियर। तो ये कितना हो गया अभी 24 प्लस कितना है 12 और प्लस कितना है 9 और नीचे कितना है 9। क्लियर। अब ये हो गया आपका टोटल कितना हो गया 45, क्या टोटल हो गया 45 अपॉन 9, कितना आ गया 5 मिनट्स में टंकी को भर दिया जाएगा। कितने मिनट में भाई, 5 मिनट्स में। तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो है ना गजब का क्वेश्चन। तो कंसेप्ट सारे इसके टाइम एंड वर्क वाले कंसेप्ट है, कोई नया कुछ भी नहीं है। फटाफट इस क्वेश्चन को देखो, आगे बढ़ते हैं।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन आपसे क्या कहता है कि tap A can fill a empty tank in 8 hours if no other tap is open and B, uh, tap B can empty the same tank when filled in 12 hour when no other tap is open. Find the time taken to fill the same tank when empty if both tap are open together. Simple question है, कह रहा है कि यदि कोई अन्य नल नहीं खुला है, इसका मतलब है कि वो अकेले की बात कर रहा है कि अकेला नल ए एक टंकी को, खाली टंकी को आठ घंटे में भर सकता है। तो भाई ए है वो कितने घंटे में, आठ घंटे में। उसी तरीके से जब कोई अन्य नल नहीं खुला है तो बी बारह घंटे में खाली कर सकता है, ठीक है। ये खाली को भर सकता है और ये भरी हुई को खाली कर सकता है, इसका काम उससे क्या उल्टा है, ठीक है। चलिए भाई, अब हमने ये देखा कि भाई इनका टोटल हम देख लेते हैं कैपेसिटी क्या है। तो कैपेसिटी हमने देखा 24 लीटर, इसका मतलब इसकी पर आवर थ्री और इसकी कितने टू, तो ये भरने में माहिर है और ये खाली करने में। अब कह रहे दोनों को अगर ओपन कर दिया जाए, यदि दोनों नलों को मैं एक साथ अगर ओपन कर देता हूं तो मुझे ये बताना है कि भाई जो टंकी है उसको भरने में कितना समय लगेगा। क्लियर? तो एक बात बताइए, जब ए और बी दोनों की मैं कंबाइंड एफिशिएंसी की बात करूं तो थ्री माइनस टू वन है, एक घंटे में एक लीटर पानी जा रहा है, तो मेरे भाई टाइम निकालना है तो twenty four upon one, twenty four hour आ जाएगा, ठीक है, चौबीस घंटे, यानी सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, समझ गए बात को। अच्छा क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, ठीक है। ओके, चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं और ये क्वेश्चन आपके सामने, जल्दी से आंसर बताइए। देखिए जरा ये क्वेश्चन क्या कहता है, pipe A can fill empty cistern in six hours and pipe B can fill the same empty cistern in eight hours. Both the pipes are opened simultaneously, but after two hours pipe A is closed. How many will uh, B take to fill the remaining part of the cistern? Pipe A एक खाली टंकी को छह घंटे में भर सकता है, ठीक है। जो पाइप ए है वो खाली टंकी को छह घंटे में भर सकता है और पाइप बी उसी खाली टंकी को आठ घंटे में भर सकता है। कितने घंटे में भाई? आठ घंटे में भर सकता है। दोनों पाइपों को एक साथ खोला जाता है, दोनों को एक साथ खोला जाता है। तो सबसे पहले बात एफिशिएंसी उसकी आती है कैपेसिटी की। तो हमने कहा भाई यहाँ पर 24 लीटर कर दें, तो ये पर आवर फोर और यहाँ पर पर आवर कितना हो जाएगा थ्री लीटर। लेकिन कह रहा है कि जब दोनों को साथ में मैंने ओपन कर दिया, यहाँ पर चले आइए, जब मैंने ए और बी को दोनों को ओपन कर दिया और दो घंटे बाद में ए पाइप को बंद कर दिया तो बी ओपन है, ठीक है। ए जब क्लोज है तो बी क्या है, ओपन है, ए क्लोज है, ठीक है। तो दो घंटे तक दोनों ने पानी भरा, दोनों भरने वाले हैं, ठीक है।
दोनों भरने वाले हैं, तो दो घंटे तक एक ने फोर और एक ने थ्री के हिसाब से, तो ये हो गया मेरे भाई फोर्टीन। बचा कितना आपके पास में टेन। टाइम कितना हो जाएगा टेन, और बी की कैपेसिटी कितनी है थ्री, ये हो जाएगा three and one by three R. बताइए कौन सा हो जाएगा, बी ऑप्शन आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप के सिंपल क्वेश्चन है, सेम जो टाइम एंड वर्क वाला कंसेप्ट है वो यहाँ पर अप्लाई होता है, एकदम इजी क्वेश्चन है और इनको एकदम हल्के में आ, मतलब कर सकते हो इनको, ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा आपको टाइम देना है इनको, आप विद इन सेकंड क्वेश्चन को आप कर सकते हैं। एमटीएस में पूछा गया क्वेश्चन है, ओके, बहुत छोटा टॉपिक है। चलिए इसको देखिए, इस क्वेश्चन में आपको क्या बोला गया है, आपसे बोला है a container is normally filled in five hour, however it takes six hours when there is a leak at the bottom. If the container is full at the what time uh, would the a leak empty empty it if no water is allowed into the container during that period. एक कंटेनर सामान्य रूप से पांच घंटे में भर भर जाता है, हालांकि तल में रिसाव होने से छह घंटे का समय लगता है। यदि कंटेनर भरा हुआ है तो कितने समय में रिसाव कंटेनर को खाली करेगा यदि उस अवधि के दौरान कंटेनर में पानी भरने की अनुमति नहीं है। क्वेश्चन सिंपल सा है, थोड़ा सा इसको समझना पड़ेगा। एक कंटे, एक कंटेनर सामान्य रूप से पांच घंटे में भर जाता है, मान लो एक ए है, वो पांच घंटे में इसको भर सकता है। कितने घंटे में मेरे भाई? पांच घंटे में। क्लियर? तल में रिसाव होने से, तो रिसाव का मतलब ये हुआ कि भाई दो दो नल हो गए, आपको नहीं समझ में आया दो नल कैसे हो गए। मान लेते हैं ये कोई टैंक है, उस टैंक के अंदर यहां से क्या हुआ, पानी भरा जा रहा है, ये ए है, यहां पर बॉटम में कोई एक छोटा सा रिसाव हो गया, इससे पानी निकलना स्टार्ट हो गया, इसको हम बी बोल देते हैं। ये क्या है, नेगेटिव वाला है, और ये क्या है, पॉजिटिव वाला है। क्यों भाई? भरने वाला प्लस है और खाली करने वाले को माइनस लेते हैं। क्लियर? तो मैंने कहा कि भाई ये तो प्लस वाला है, ये प्लस वाला है, ये माइनस वाला है। इसका मतलब ये कितने घंटे में, आपने कहा सर ये छह घंटे का समय लेता है, ठीक है, अभी भी भरा जा रहा है। इसका मतलब टोटल टैंक अब कितने लीटर का है, तीस लीटर का। क्लियर? ये घंटे में छह और ये घंटे में पांच, तो जो ए अकेला घंटे में छह डाल सकता है, और वैसे नेट कितना जा रहा है, आपने कहा सर नेट हमारे पास में फाइव ही आ रहा है। जब आपको पता है कि भाई ए प्लस बी बराबर आपको फाइव ही दिख रहा है, इसका मतलब होना तो ये चाहिए सिक्स, तो फिर ये वन होगा। कहने का मतलब है कि ये प्लस का है और ये माइनस का है, तो ये अगर प्लस का छह डाल रहे हैं तो माइनस का वन होगा। एक लीटर पर आवर उसकी खाली करने की कैपेसिटी है किसकी, बी की। तो मान लो इस इस कैपेसिटी के साथ में वो अपनी इस एफिशिएंसी के साथ में टाइम अगर हम निकालें तो तीस लीटर को जब घंटे में एक लीटर निकाल सकता है तो कितना लेगा भाई, तीस घंटे इस पूरी को खाली करने में ले लेगा, थर्टी आवर।
ओके, डी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आ गई बात? चलिए इस क्वेश्चन को देख लीजिएगा, एकदम सिंपल क्वेश्चन है जो पीछे वाले क्वेश्चन की तरह ही है। कह रहा है a pipe can fill a tank in 15 hour, due to the leakage in the bottom it is filled in 20 hour. If the fill, uh, if the tank is full and the pipe is closed, how much time will the leak take, uh, leak take to empty the entire tank? एक पाइप एक टंकी को 15 घंटे में भर सकता है, एक तल में रिसाव की कहानी 20 घंटे में भर जाता है, वही सेम चीज। एक है वो भरने वाला 15 घंटे टाइम लेगा, एक है भरने वाला और साथ में खाली करने वाला वो 20 घंटे का टाइम लेगा। क्लियर? यहां से हमने देखा टोटल कितना है 60, ये भाई 4 है और ये आपका 3 है। सोचो इन दोनों को भरने में ए 4 भर सकता है तो फिर बराबर 3 आ रहा है, इसका मतलब क्या है भाई, इनके 3 तो आ रहा है ये, इसका मतलब ये क्या है, इसकी जो खाली करने की एफिशिएंसी है वो कितनी है, 1 है। ठीक है, लीक है वो घंटे में 1 लीटर पानी बाहर निकाल देता है। तो कह रहा है यदि टैंक पूरा भर गया तो पाइप बंद है तो रिसाव द्वारा पूरा टैंक खाली कितने टाइम में हो जाएगा, तो 60 अपॉन 1 कितना हो जाएगा, 60 आवर्स। कितने घंटे में, 60 घंटे। तो ए ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आप इनको फटाफट इन क्वेश्चन को निपटा सकते हो। क्लियर है? चलिए भाई अब इस क्वेश्चन को देखिए जरा और जल्दी से मुझे इसका आंसर बताइए क्या होगा। ओके, आपसे क्या बोला है, आपसे बोला है Manoj and his wife Swati fill a tank with water fetched from a well. Manoj fetched 5 litre of water in 4 minutes, whereas the Swati fetched 4 litre of water in 5 minutes. Find the time taken by them together to fetch 205 litre of water. Manoj और उसकी पत्नी स्वाति कुएं से लाए गए पानी से एक टंकी भरते हैं और ये टंकी है, ठीक है, इसको भरना है। ये मनोज है और ये उसकी वाइफ है, ये दोनों पानी लेके आ रहे हैं और मनोज 4 मिनट में 5 लीटर पानी लेके आता है। मनोज है वो क्या करता है, 4 मिनट में कितने लीटर पानी, 5 लीटर पानी लेके आता है। और उसकी जो वाइफ है स्वाति, वो क्या करती है, 5 मिनट में कितने लीटर पानी लेके आती है, 4 लीटर पानी लेके आती है। ओके, समझना। अब मैंने क्या किया कि बाद में कह रहे हैं 205 लीटर पानी लाने में उनके द्वारा एक साथ लिया गया समय ज्ञात कीजिए। मुझे पानी कितना चाहिए, 205 लीटर इस टैंक के अंदर। ठीक है, तो मैंने क्या किया कि टाइम को इक्वल कर लेते हैं। मान लो ये 4 मिनट है, ये 5 मिनट है, तो हम एट ए टाइम अगर बात करें तो इसको 5 से, इसको 4 से।
ये कितना हो जाएगा 5 और ये कितना हो गया 4। तो कुल मिला के मेरे पास मुझे पता चला कि यहाँ पर टोटल कितना आ रहा है 25 लीटर और यहाँ पर कितना आ रहा है, आपने कहा सर टोटल आ जाएगा 16 लीटर। इसका मतलब 20 मिनट्स, अगर मैं 20 मिनट के अंतराल पे देखूं तो 20 मिनट में जब मैंने काउंट किया कि अच्छा मनोज कितना लेके आया 25 लीटर, कितना 25 लीटर, और स्वाति कितना लेके आई है तो हमने कहा कि 16 लीटर, और ये टोटल लेके कितना आ रहा है 41 लीटर, कितने टाइम में 20 मिनट्स में। तो हमने ये देखा कि जब आपके 20 मिनट में इतना आ रहा है पानी, तो सिंपल सी बात है कि भाई इसको 205 लीटर करना है, किससे मल्टीप्लाई 5 से, तो इसको भी किससे हो जाएगा 5 से, मतलब कितनी बार लाना पड़ेगा 5 बार, तो ये कितना हो गया 100 मिनट्स। कितना मेरे भाई 100 मिनट्स। सी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। कौन सा आंसर है सी ऑप्शन। ओके चलिए भाई आगे क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34 यानी 34। इसमें आपको बोला क्या है, आपसे बोला है in 6 minutes four by thirteen of bucket is filled, how much time will it will it take to fill the remaining bucket. 6 minute में बाल्टी का इतना भाग भर जाता है तो बची हुई बाल्टी को भरने में कितना समय लगेगा। बात है फोर बाई थर्टीन की। मैं ऐसा मान लेता हूं टोटल मेरे पास में इतना है, बाल्टी है वो कितने की है, हमने कहा सर पूरी बाल्टी है, पूरी वो बाल्टी है 13 लीटर, कितनी है 13 लीटर। नीचे वाले को मैं टोटल मान लेता हूं। फिर मैंने देखा कि सर इसमें पानी इतना ही भरा हुआ है इतने से भाग में, तो ये भाग हो गया मेरा 4, कितना है 4 लीटर। तो भाई 4 लीटर भरने में कितना टाइम लग रहा है 6 मिनट। कितना टाइम लग रहा है 6 मिनट। 1 लीटर भरने में कितना लगेगा, आपने कहा सर ये हो गया six by four, three by two minute. Clear. अब कह रहा है बची हुई बाल्टी को भरने में, तो बाल्टी बची कितनी है, आपने कहा सर बच गई 9, ठीक है, कितनी बच गई 9। तो भाई 9 की वैल्यू अगर हमें निकालनी है तो थ्री बाई टू और मल्टीप्लाई बाई 9, ये कितना हो ट्वेंटी सेवन अपॉइंट टू, और ट्वेंटी सेवन का मतलब क्या हो गया thirteen minute and thirty second, thirteen minutes and thirty second. भाई सी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। कौन सा आंसर है, सी ऑप्शन आपका आंसर है। ओके देखिए जरा इस क्वेश्चन में आपको क्या दिया है, टीयर टू का क्वेश्चन है, कह रहा है a tap can fill a tank fifteen and one half hour because a leak it took eight eight and one by four hour to fill the tank. In how much time will the leak alone empty thirty percent of the tank. कह रहा है एक नल एक टंकी को इतने समय में इतने घंटे में भर सकता है और एक रिसाव के कारण टैंक भरने में इतने घंटे लगते हैं, तो कितने समय में रिसाव से टैंक का थर्टी परसेंट हिस्सा खाली हो जाएगा। तो रिसाव के कारण भर, भरा जा रहा है, इसका मतलब दो सिमुल्टेनियसली ओपन है, एक भरने वाला एक रिसाव जो खाली करने वाला, उसको भी हम एक नल मान ही लेते हैं। तो ए है वो इतने टाइम में भर सकता है, तो ये कितना होगा ten one eleven upon two. B ये कितना हो गया आठ चार बत्तीस and thirty two one thirty three upon four. Clear. यहां से हमने क्या किया कि कुछ कैपेसिटी रख ली, तो ऊपर इलेवन और थर्टी थ्री का हमने मान लिया कि थर्टी थ्री लीटर का है। इलेवन से डिवाइड करें थ्री और टू मल्टीप्लाई होके कितना हो गया सिक्स, ये वन और फोर मल्टीप्लाई होके फोर, ये ए प्लस बी है भाई, दो टैंक दो नल है वो यहाँ पर ओपन है। तो सोचिए A plus B equals to आपको फोर है और ये प्लस का ये माइनस का है, क्यों? ये खाली खाली करने वाला, ये प्लस है तो ये माइनस है, ये प्लस का था, तो सोचो ये छह भर रहा था, अब आ चार ही रहा है, इसका मतलब इसकी कैपेसिटी कितनी है दो, तो भाई हमें खाली करने वाले की दो कैपेसिटी पता चल गई, इसका थर्टी परसेंट ही भरना है, थर्टी परसेंट का मतलब थ्री बाई टेन, तो मेरे भाई कितना हो गया नाइन्टी नाइन अपॉन टेन। तो टाइम कितना होगा, आपने कहा सर नाइन्टी नाइन अपॉन टेन और नीचे इसकी एफिशिएंसी रिसाव की कितनी है टू, तो ये हो गया नाइन्टी नाइन अपॉन ट्वेंटी है क्या, बिल्कुल। तो बी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन आंसर है, बी ऑप्शन। इजी क्वेश्चन है, एकदम आसान आसान क्वेश्चन, ठीक है। चलिए अब इस क्वेश्चन को देख लीजिए जरा, क्या बोला गया है इस क्वेश्चन में। देखिए आपसे क्या बोला है, two pipe A and B can fill a cistern twelve and half hours and twenty five hours respectively. The pipe were opened uh, simultaneously and it was found that due to the leakage in the bottom it took one uh, one hour and 40 minutes more to fill the cistern. If the cistern is full, in how much time uh, will the leak alone empty 70% of the cistern? पहले क्वेश्चन जैसा ही क्वेश्चन है, टीयर टू का क्वेश्चन है। दो पाइप ए और बी एक टंकी को क्रमशः इतने और इतने घंटे में भर सकते हैं। दो पाइप है, ए ले लिया, ये कितना हो जाएगा साढ़े बारह ना, तो ट्वेंटी फाइव अपॉइंट टू हो जाएगा। बी है वो ट्वेंटी फाइव है, दोनों पाइप को एक साथ खोला गया तो पाया कि तल में रिसाव के कारण टंकी को भरने में एक घंटा चालीस मिनट अधिक लगती है। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि भाई दोनों को अगर मैंने खोला तो मैंने ये देखा कि भाई इसमें एक घंटा चालीस मिनट अधिक लगती है। ठीक है, और अब ये जो एक घंटा चालीस मिनट है ना, ये क्या है, जब दोनों को भरने, मैं दोनों को जो ओपन किया था तो जितने में भर जाना चाहिए था उससे एक घंटा चालीस मिनट अधिक लगती है। तो यदि होज भरा हुआ है तो टंकी का सेवेंटी परसेंट हिस्सा अकेला रिसाव यानी वो नल जो नेगेटिव एफिशिएंसी वाला है वो कितने में खाली कर देगा। इसका मतलब हुआ कि ए और बी, इसका हम निकाल लेते हैं टोटल फिफ्टी ट्वेंटी फाइव लीटर, ये कितना हो जाएगा वन, तो ये टू और ये कितना हो जाएगा वन हो जाएगा। ठीक है, इससे जो टाइम आएगा है ना, इन दोनों से जो टाइम आएगा उस टाइम में हम ये ऐड कर लेंगे तो पता चलेगा एक थर्ड जो पाइप है इसके साथ में अटैच है। ठीक है, तो हमने ये देखा इनका टाइम कंबाइंड टाइम कितना twenty five upon three, two और वन। इससे हमने देखा एट और वन बाई थ्री आर, इसका मतलब आठ घंटे और ट्वेंटी मिनट्स। ठीक है, और हमने क्या किया कि भाई जब आपके पास ए बी ओपन है, बी भी ओपन है, ये टाइम किसका है, ये टाइम है ए प्लस बी का। तो जब सोचो सारे ही ओपन है, सी ये आपके पॉजिटिव वाले हैं, ये नेगेटिव वाला है, तो सारे ही ओपन है, तो टाइम कितना लगेगा आठ घंटे और बीस मिनट, और उसमें एक घंटा और चालीस मिनट एक्स्ट्रा लगते हैं। इसका मतलब कुल मिला के टाइम कितना हो गया दस घंटे। तो हमने ये देखा कि भाई ए और बी को, या ए कितने में, भाई ए की एफिशिएंसी कितनी है ट्वेंटी फाइव अपॉन टू, बी की कितनी है आपने कहा सर ट्वेंटी फाइव, तो हमने कहा ए प्लस बी और प्लस सी, सी की कितनी है दस, हमने क्या किया फिफ्टी मान ली इसकी, वापस हमने निकाल लिया, सी को इंक्लूड कर लिया हमने, ये आपके भरने वाले हैं और ये खाली करने वाला है। तो इसमें जब डिवाइड करें तो दो बार, तो ये इतना, ये कितना आ गया चार, ये टू और ये कितना आ जाएगा फाइव। तो पता चल रहा है ये फोर भर रहा है, ये टू भर रहा है, फिर भी हमारे सामने कितना आ रहा है फाइव आ रहा है, इसका मतलब एक खाली हो रहा है। तो सी की एफिशिएंसी हमें एक पता चल गई। तो कह रहा है टंकी का सेवेंटी परसेंट हिस्सा, तो भाई इसका सेवेंटी परसेंट कितना होता है, सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट का मतलब सेवन बाई टेन, तो इसका सेवन बाई टेन का मतलब थर्टी फाइव लीटर, ये कितने में भरेगा, तो टाइम निकाल लेंगे। तो थर्टी फाइव और इसकी एफिशिएंसी कितनी है वन, इसका मतलब थर्टी फाइव, थर्टी फाइव आवर्स। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए यही कंसेप्ट बेटर है, एक बार इसको समझ लेना। क्लियर है? चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और यहां पर आपको क्या बोला गया है।
देखिए इसमें आपको क्या दिया हुआ है, बोला है pipe A B and C can fill a tank in 20, 30 and 60 hours respectively. Pipe A, B and C are opened at 7 AM, 8 AM and 9 AM respectively on the same day. When will the tank be full? एक पाइप ए बी सी एक टैंक को 20, 30 और 60 घंटे में भर सकते हैं। तो भाई ए 20 और बी कितने में 30 और सी कितने में है 60, इसमें वो भर सकते हैं। तो पाइप ए बी सी उसी दिन क्रमशः सुबह 7, 8 और 9 बजे क्रमशः खोले जाते हैं। तो हम देख लेते हैं टंकी की कैपेसिटी क्या है। तो ये हमें पता चल गई 60 लीटर है। तो ये पर आवर 3 और यहाँ पर पर आवर कितना है आपका 2 और यहाँ पर कितना है 1 है। ठीक है, अब कह रहे हैं सुबह 7 बजे खोलो। जब आप सुबह 7 बजे खोलोगे, उसके बाद में सुबह 8 बजे खोलोगे और उसके बाद में 9 बजे जब खोलोगे और बाद में आपका आगे का टाइम। ठीक है, 7 बजे ए ओपन हुआ, 8 बजे जब आपने ओपन किया तो बी को ओपन किया, ए ऑलरेडी ओपन था। अब यहां से 9 बजे से लेकर, कहां से, यहां से 9 बजे से लेकर और कंटिन्यू, ये आपके तीनों ओपन है, A plus B plus C, C भी ओपन हो चुका। बात इस 2 घंटे की है, यहां से और यहां तक की। यहां कैपेसिटी हमें देखनी कितनी है। हमने देखा ए डाल देगा 3 लीटर, ये 3 प्लस 2 लीटर। तो कहने का मतलब है कि यहां पर जो कैपेसिटी जो आएगी अब टंकी की, तो 60 में से टोटल कितना चला जाएगा, 5 ये है, तो कुल मिला के 8 चला जाएगा, तो 52 लीटर अब हमारे पास में बचा हुआ है। अब इस 52 को 9 बजे से तीनों ने भरना स्टार्ट किया। ठीक है, तो यहां पर आप देखना कि टाइम कितना हो गया, तो 52 और तीनों की एफिशिएंसी कितनी है 6, तो यहां पर कितना हो जाएगा 6 और फिर 4/6, इसका मतलब क्या हो गया 6 एंड 2/3, इसका मतलब है 6 घंटे और 40 मिनट। ठीक है, 6 घंटे 40 मिनट का मतलब है यहां से जब आगे चलेंगे 9 बजे के बाद में तो 6 घंटे यहां से लगेंगे। तो ये टाइम कितना हो गया आपका 3 बजकर और कितने मिनट हो जाएगी 40 मिनट दोपहर के। ठीक है, 3 मिनट और 3 बजकर कितने मिनट 40 मिनट है। ठीक है, सॉरी ये 8 है, ये कितना है 8 है, है ना, यहाँ पर कितना 8, तो 8 आवर्स एंड 40 मिनट्स, इसका मतलब ये 5:40 हो जाएगा मेरे भाई, कितना हो जाएगा 5:40, पाँच बजकर चालीस मिनट, यानी बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। एकदम सिंपल क्वेश्चन, आसान क्वेश्चन है, देख लीजिए भाई जल्दी से। ओके चलिए।
आगे इस क्वेश्चन की बात करते हैं और इसमें क्या बोला है देखते हैं। बोला है pipe A and B can fill a tank in 8 hour and 12 hour respectively. C is an outlet pipe. When the all the three are open together the tank is filled in, uh, 13 and 1 by 3 hours. C alone can empty the full tank in. कह रहा है पाइप ए बी एक टैंक को 8 और 12 घंटे में भर सकते हैं अलग अलग। पाइप ए तो 8 घंटे में, बी कितने में, 12 घंटे में। सी एक आउटलेट पाइप है, जब तीनों को साथ में खोल दिया जाता है, A plus B plus C की बात हो रही है, तो ये भर रहा है इतने में, तो ये कितना हो जाएगा 39 140 अपॉन कितना हो गया आपने कहा सर टू, अ, थ्री। ओके, अब एक चीज बताइए, इनका हमें क्या निकालना पड़ेगा, कैपेसिटी टंकी की। बताइए जरा कैपेसिटी क्या होगी। तो हमें 8 और 5 भी चाहिए, 40 और 3 भी चाहिए, तो 120। तो <coughs> यहां पर कितना हो जाएगा भाई, 8 से जब इसको डिवाइड करो तो ये कितना हो गया 15, ये कितना हो गया 10, और 3 और 3 कितना हो गया आपका 9। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि जब आपके A plus B plus C तीनों ओपन है, इसका मतलब ये कभी मत समझना कि मैं देखो तीनों को जोड़ दूं फिर 9 आ रहा है, नहीं, इसका मतलब है तीनों काम कर रहे हैं। जब तीनों काम करें तो ये प्लस वाला, ये प्लस वाला, ये माइनस वाला है। इसका मतलब ए 15 लीटर डालेगा, ये 10 लीटर डालेगा, लेकिन तीनों के ओपन होने पर 9 लीटर ही रिजल्टेंट मिल रहा है, कुल मिला के 9 ही मिल रहा है। तो फिर यहां क्या है, यहां पर क्या आएगा, इसका मतलब ये हुआ कि यहां पर ये सी है वो 16 लीटर पानी बाहर निकालने वाला है। कौन सा है, 16 लीटर पानी बाहर निकालने वाला। तो सी अकेला अगर टैंक को, अगर सी को मैं अकेले को छोड़ दूं तो सी की क्या टाइम होगा, तो ये कह रहा है 120 को मैं 16 के हिसाब से खाली कर दूंगा। ये कितना हो गया 30, 30 अपॉन कितना हो जाएगा आपने कहा सर 4। 30 अपॉन 4 का मतलब क्या है, अ, सेवन एंड हाफ, कितना है सेवन एंड हाफ। बी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। कौन सा आंसर है मेरे भाई, बी ऑप्शन आपका आंसर है। ओके, चलिए अब इस पर आ जाइए जरा। सिंपल क्वेश्चन है, ऐसा मैं क्वेश्चन करवा चुका हूं। Pipe A, B and C can fill a tank in 30, 36 and 28 hours respectively. All three pipes were opened simultaneously. If A and C were closed five, uh, 5 hours, 8 hours respectively before the tank was filled completely, then in how many hours was the tank filled? Pipe A, B and C एक टैंक को क्रमशः 30 घंटे, 36 घंटे और 28 घंटे में भर सकते हैं। पाइप ए है वो 30, पाइप बी है वो 36 में, पाइप सी है वो कितने में 28 आवर्स में भर सकते हैं। क्लियर? यहां से ये हम कैपेसिटी निकाल लेंगे। यदि टैंक को पूरी तरह से भर पूरी तरह से भरने से पहले ए और सी को क्रम से पांच घंटे आठ घंटे पहले बंद कर दिया जाता है, ठीक है। एक्चुअली में क्या हो रहा है, A and C were closed five eight hours respectively before the tank was filled, completely filled. भाई एक्चुअली में टैंक भर मतलब इतने बजे भरे उससे ठीक पहले हमने इतने इतने घंटे इनको बंद कर दिया, ठीक है। अब यहां से हम आते हैं, same question time and work वाला क्वेश्चन है कि काम कम जो कंप्लीट हुआ उस ठीक पहले इतने इतने घंटे इन्होंने छोड़ दिया। अब यहां से देखिए नाइन और सेवन तो सिक्सटी थ्री और हमें चाहिए एक ट्वेंटी वाला, ठीक है। यहां से हमें क्या चाहिए, थ्री चाहिए और इसमें भी कितना चाहिए हमें, फोर चाहिए। थ्री का केस आ गया नाइन और एक्चुअली में हमें क्या चाहिए, नाइन मल्टीप्लाई बाई फाइव चाहिए और मल्टीप्लाई बाई क्या चाहिए, फोर चाहिए और मल्टीप्लाई बाई क्या चाहिए, सेवन चाहिए। तो तिरसठ हो गया, तो तिरसठ और ज़ीरो छः सौ तीस और छः सौ तीस को हम किससे मल्टीप्लाई कर दें, बारह साठ, ठीक है, ये आपका आ जाएगा। यहां से हमने देखा <coughs> तो ये सिक्सटी सिक्सटी थ्री हो जाएगा, ठीक है। ये कितना हो गया, थ्री से करोगे तो ये फोर्टी टू हो गया, ठीक है, फोर्टी टू हो जाएगा। इससे जब हम डिवाइड करेंगे थर्टी सिक्स से तो थर्टी सिक्स आप खुद ही देख लो ना, नाइन और हमारे पास में और क्या था, फाइव था और क्या था, फोर था और क्या था, सेवन था, तो ये हो गया तो थर्टी फाइव आ जाएगा। ट्वेंटी एट से जब आप करोगे तो फोर्टी फाइव आ जाएगा, ठीक है, ऐसा कुछ था। तो आपको कह रहा है कि भाई बताइए इनको कितने इतने इतने घंटे पहले बंद किया, टैंक कितने घंटे में भर गया था, ये सारे भरने वाले ही थे। इसका मतलब अगर टाइम निकालना है और पहले किसी को बंद कर रहे हो, इसका मतलब ये हो गया कि उस 1260 में जिनको पहले बंद किया, ए को बंद किया पांच घंटे पहले, ए को तो 420 और इसको पांच घंटे पहले बंद किया तो इसको, ठीक है, पांच से मल्टीप्लाई करके जोड़ दो। और इसको आपने बी को कितने घंटे पहले, आ, सी को कितने घंटे पहले बंद किया, आठ घंटे, तो 45 को आप मल्टीप्लाई कर दो किससे, आठ से, ठीक है। नीचे कितना आ गया, 42 प्लस 35 और प्लस कितना 45, ऊपर कितना हो गया 1260 और ये कितना हो गया, आपने कहा सर ये हो गया टोटल इक्कीस सौ, इक्कीस सौ और ये कितना हो जाएगा, तो आपने कहा सर आ, ये कितना हो गया 360।
ओके, तो ये 420 कहाँ से आ गया मेरे भाई? ये हो गया 420 नहीं है, बयालीस इंटू पाँच, तो ये 210 ही है। कितना है? 210। और नीचे कितना आ गया? आपने कहा सर 80 और 180, 122, 122। ऊपर वाले सभी को मैं ऐड कर देता हूं। तो हमने देखा 1200 और ये 1400 और कितना हो गया 1700, 1820, 1830, 1830। ओके, और नीचे कितना आ गया 122। अब इसको कैंसिल आउट हो रहा है तो कैंसिल आउट कर दो। 61 से 2 टाइम्स और 61 से 3 टाइम 30, तो ये कितना आ जाएगा 15 आवर्स। टाइम कितना आ गया 15 आवर्स, यानी डी ऑप्शन आपका आंसर है। थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, जो पहले जा रहा है उसको काम में वापस लेके आओ, तो ए को वापस लेके आए, कितने घंटे? 5 घंटे काम करेगा। बी को वाप-, सी को वापस लेके आए, है ना, और कितने घंटे काम करेगा? 8 घंटे काम करेगा। ठीक है, वापस काम में लगाओ, उनकी एफिशिएंसी से डिवाइड करो। क्लियर है? एकदम आसान क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। चलिए भाई नेक्स्ट हम आगे चलते हैं, और इसमें आपको क्या बोला है कि pipe A and B can fill a tank in 15 hour and 12 hour respectively. Pipe C alone can empty the full tank in 10 hour. If all the three pipes are open together for 2 hours and 40 minutes, then what part of the tank will remain unfilled? कह रहे एक पाइप ए और बी एक टैंक को 15 घंटे और 12 घंटे में भर सकते हैं। कितने घंटे? 15 घंटे और 12 घंटे में भर सकते हैं। पाइप सी अकेले पूरी टंकी को 10 घंटे में खाली कर सकता है। तो पाइप ए 15 घंटे में, पाइप बी 12 घंटे में और पाइप सी 10 घंटे में खाली कर सकता है। ये कितना आ गया भाई? ये 60 है, यहाँ पर 4 है, ये 5 है और ये कितना है? 6 है। क्लियर? तो इसका मतलब ये भरने वाले और ये खाली करने वाला, तीनों पाइप को एक साथ 2 घंटे और 40 मिनट के लिए ओपन कर दिया जाता है। तो सोचो 2 घंटे 40 मिनट का मतलब क्या हुआ? 2 एंड 2 बाई 3 हो जाएगा, यही होता है। इसका मतलब ये कितना हो गया? 6 1 8 बाई 3 आवर्स हो गया। इसका मतलब एक घंटे की इनकी कैप-, अगर कैपेसिटी की बात करें तो A plus B plus C इनकी बात करें तो 6 है, है ना। 6 क्या है, इसकी कितनी होगी? 4 प्लस 5 और माइनस का 6 होगा, तो 9 माइनस 6 यानी कितनी आ रही है? 3 आ रही है एफिशिएंसी, क्योंकि ये तो जुड़ने वाले, ये घटने वाला, ये निकाल देगा पानी, ये 9 लीटर भरेंगे 6 लीटर निकाल देगा, 3। तो हमने देखा कि भाई <coughs> In eight by three hours, in eight by three hours क्या हो जाएगा मेरे भाई? यहां पर आपने देखा कि एट बाई थ्री आवर्स में क्या होगा, आपने कहा सर एट बाई थ्री और एक घंटे में तीन लीटर ही जा रहा है, तो कितने लीटर गया? आठ लीटर पानी चला गया। क्लियर है? तो रिमेनिंग कितना है, रिमेनिंग कितना है? तो आपने कहा कि रिमेनिंग कितना है भाई, जब आठ लीटर पानी चला गया, अब आठ लीटर कितने में से, साठ में से, तो मैं पार्ट की बात कर रहा हूं, यहां पर पार्ट की बात हो रही है। इसका मतलब एट अपॉन कितना है, सिक्सटी, तो ये कितना हो गया टू बाई फिफ्टीन। ठीक है, तो रिमेनिंग कितना है, रिमेनिंग पार्ट, रिमेनिंग, तो आपने कहा सर ये हो गया थर्टीन अपॉन फिफ्टीन। कितना बच गया मेरे भाई, थर्टीन अपॉन फिफ्टीन, यानी बी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। कौन सा आंसर है? बी ऑप्शन। एकदम आसान क्वेश्चन है, एकदम टाइम एंड वर्क, पूरे प्रोसेस टाइम एंड वर्क वाला ही प्रोसेस चल रहा है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। ठीक है, देखिए फटाफट, देखिए जरा इसमें क्या बोला है। Pipes A and B can fill a tank in 18 minutes and 13 minutes respectively. Pipe C attached to tank can drain off 125 liter of water per minute. If all the pipes are open together, the tank is filled in 45 minutes. The capacity of the tank in liters is. Pipe A and B एक टैंक को 18 मिनट और 30 मिनट में भर सकते हैं। टैंक से जुड़ा पाइप सी प्रति मिनट 125 लीटर पानी निकाल सकता है। यदि सभी पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी 45 मिनट में भर जाती है। तो टैंक की लीटर में टैंक की लीटर में टैंक की क्षमता ज्ञात करो। ठीक है, फाइंड आउट करो। एकदम आसान क्वेश्चन, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है। करना क्या, देखिए ऐसा कभी भी, पहली बात तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कभी भी क्वेश्चन आए तो हमेशा ध्यान में रखना। ए कितना होगा 18, बी कितना होगा 30 और सी कितना होगा, तो आपने कहा सर सी, सी का तो नहीं है, तो तीनों तो दिया ना, सभी पाइपों को खोल दिया जाए तो इतने में भर जाती है। तो A plus B plus C तो खाली करने वाला है, तो 45, चलो कोई बात नहीं। जब यहां पर ये आ गया 45 और इसके साथ में अगर मैं 4 और ले लूं, है ना, तो 90 कर दूं तो 90 से काम आसान हो जाएगा। ये आ जाएगा 5, ये 3 और ये 2 आ जाएगा। इसका मतलब ये हुआ ये दोनों भरने वाले, ये खाली करने वाला, दोनों भरने वाले और खाली करने वाला। तो मेरे भाई 5 ये कितना है फाइव और ये थ्री, और माइनस का कितना है भाई, इसका टोटल वैल्यू यहाँ कितना आ रहा था, टू आ रहा था ना, इसका मतलब इक्वल्स टू कितना आ रहा है टू, तो आठ भर रहा है तो इसका कितना है सिक्स है सी का, है ना। आप देखो ये फाइव ए डाल रहा है, तीन लीटर ये डाल रहा है और फिर भी आठ लीटर जा रहा है, तो रिजल्टेंट हमारे पास तीनों को ओपन करने पर दो ही मिल रहा है, इसका मतलब छह लीटर पानी सी निकाल रहा है। तो भाई सी का टाइम निकाल लेते हैं, तो हमने कहा नाइन्टी अपॉन कर दिया सिक्स, है ना, छह से किया तो आपको पता है कितना हो गया टोटल भाई, आ, ये टोटल आपका वैल्यू कितनी हो जाएगी, सिक्स से करोगे तो पंद्रह छः क्या, तो फिफ्टीन, ठीक है, फिफ्टीन मिनट। अब देखिए बात करते हैं कैपेसिटी की, कैपेसिटी कैसे पंद्रह मिनट और पर मिनट देखिए कितना पानी वन ट्वेंटी फाइव, तो वन ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, तो पंद्रह मल्टीप्लाई बाई ट्वेंटी वन एट्टी, तो ये हो गया अट्ठारह सौ और पिचहत्तर, तो ये हो गया अट्ठारह सौ पिचहत्तर लीटर। बताइए जरा समझ में आया है या नहीं आया? सी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। एकदम इजी क्वेश्चन, आसान क्वेश्चन है, फटाफट इसको देख लीजिए, आगे बढ़ते हैं फिर। देखिए जरा नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, आपसे बोल रहा है कि भाई two inlet pipe can separately fill a cistern completely in eight hour and ten hour respectively. They are operated for two hour after which the second pipe is closed and one outlet pipe which can drain out water from the full cistern in 20 hours is opened. How much time will it take to fill the cistern completely from the instant of opening, uh, opening the outlet pipe? कह रहा है दो इनलेट पाइप अलग-अलग एक टंकी को आठ घंटे और दस घंटे में पूरी तरह भर सकते हैं। दो इनलेट पाइप, मैं ए और बी ले लेता हूं, ठीक है, कितने कितने घंटे में, आठ घंटे और कितने में, दस घंटे में भर सकते हैं। उन्हें दो घंटे के लिए संचालित किया जाता है, जिसके बाद दूसरा पाइप बंद कर दिया जाता है और एक आउटलेट पाइप जो पूरे टैंक से बीस घंटे में पानी निकाल सकता है। इसका मतलब ये सी, ये प्लस वाले, ये माइनस वाला, बीस घंटे में पानी को निकाल सकता है। इसको हमने ओपन कर दिया। तो यहां पर हम पहले कैपेसिटी देखते हैं कि भाई ऐसा है क्या जो इसको आ, निकाल सकता है। तो आप देखिए फोर्टी, तो फोर्टी यहां पर सही है, ये फाइव है, ये फोर है और ये टू है। क्लियर? तो बीस घंटे में पानी निकाल सकता है और आपसे कह रहा है कि खोला जाता है आउटलेट पाइप खोलने के तुरंत बाद टंकी को पूरी तरह से भरने में कितना समय लगेगा। उसके बाद, खोलने के बाद ध्यान रखना, ये जो लाइन है इसको ध्यान रखना। लेकिन क्वेश्चन देखिए बड़ा शानदार क्वेश्चन है, लेकिन एग्जाम कौन सा है, एमटीएस, ठीक है।
आप एक बात बताइए कि पहले दो घंटे के लिए संचालित किया जाता है दोनों को, ए और बी को। यहां से हम बात करते हैं, ए और बी को पहले दो घंटे के लिए संचालित किया जाता है। तो टू मल्टीप्लाई बाई एफिशिएंसी कितनी है, नाइन, कितना हो गया भाई, एटीन भर चुका। अब हमारे पास में बचा कितना, ट्वेंटी टू। अब यहां से हुआ क्या देखना, दूसरा पाइप बी बंद कर दिया जाता है, बी है उसको क्लोज करके सी है उसको ओपन कर दिया जाता है। ए और सी वर्किंग कंडीशन में। इसका मतलब सिंपल सा है कि भाई फाइव माइनस टू ऑल ओवर जा कितना रहा है, थ्री यूनिट पानी जा रहा है। अब हमारे पास में बचा इतना है, तो आप सोचो कि भाई थ्री यूनिट पानी उसके अंदर जा रहा है। अब तो कह रहा है इसके ठीक बाद, ठीक बाद इसका मतलब टाइम यहां पर निकालना है, तो 22 मल्टीप्लाई बाई कितना है, थ्री। आपने देखा ये हो गया seven hours and one by three hours, one by three hour, seven and one by three hours. इसका मतलब सात घंटे और कितना, बीस मिनट, सात घंटे बीस मिनट, यानी सी ऑप्शन आपका आंसर है। पूछना भरने में कुल कितना समय लगा इस हिसाब से, तो दो घंटे और जोड़ देना, नौ घंटे और बीस मिनट आपका आंसर हो जाता है। क्लियर है, समझ में आ गई बात? गजब का क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था ये, ठीक है। अब देखिए आगे वाले इस क्वेश्चन को देखिए और इसमें बताइए कि फटाफट आपका आंसर कितना आ रहा है। क्या बोल रहा है, two pipes A and B can fill an empty tank in ten hours sixteen hours respectively. They are opened alternatively for one hour each, opening pipe B first. In how many hours will the empty tank be filled? A है और ये आपका क्या है, B है। खाली टैंक को दस घंटे में और सोलह घंटे में भर सकते हैं। एक्चुअली में वो है क्या, अस्सी ले ले, अस्सी लीटर का टैंक है, आठ है और यहां पर कितना है, पांच। वे बारी बारी से मतलब अल्टरनेट वे में वैकल्पिक रूप से काम चल रहा है। इसका मतलब पहले बी को खोला जाता है फिर ए आएगा। भर सकते हैं, इसका मतलब ये कितना है भाई, पहले फाइव फिर आ, पहले एक एक घंटे के लिए, तो ये आपका एक और ये एक, कुल मिला के दो घंटे, तो फाइव और फिर कितना एट, कुल मिला के कितना है थर्टीन यूनिट। तो भाई आप खुद देखिए ना, इसके नजदीक लेके चलते हैं तेरह को, तो छह से करें तो अठहत्तर हो जाएगा। तो हमने कहा सर ये हो गया सेवेंटी एट और ये हो गया ट्वेल्व आवर्स। बची कितनी है सर, दो यूनिट बची है। कौन करेगा, बी करेगा। टाइम कितना लेगा, बी बनाएगा, अपने बना सकता पांच के हिसाब से, two by five. Total time कितना हो गया, आपने कहा sir twelve and two by five, two by five hours.
ओके, कितना लगेगा भाई? इतना टाइम लगेगा। कौन सा आंसर हो गया? ए ऑप्शन आंसर है। सीजीएल में पूछा गया क्वेश्चन है, एकदम सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। चलिए भाई इस क्वेश्चन को भी देख लेते हैं लगे हाथ, और ये क्वेश्चन आप लोगों से क्या कह रहा है। क्वेश्चन में देखिए, pipe A and B can fill a tank in 12 hours and 16 hours respectively, and pipe C can empty the full tank in 24 hours. All three pipes are open together, but after 4 hours pipe B is closed. In how many hours the empty tank will be completely filled? तो पाइप ए और बी एक टैंक को क्रमशः 12 घंटे 16 घंटे में भर सकते हैं, तो पाइप सी पूरे टैंक को 24 घंटे में खाली कर सकता है। तो तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाता है, तो लेकिन 4 घंटे बाद पाइप बी को बंद कर दिया जाता है, तो खाली टंकी कितने समय में पूरी तरह भर जाएगी? क्वेश्चन सिंपल है। ए 12 घंटे में और बी 16 घंटे में। एक्चुअली में यहां पर कितना है? 48। ये कितना हो गया? 4, और ये कितना हो गया? 3। और एक आपका और है सी, कितने में? 24 घंटे में खाली कर सकता है। इसकी भी अगर हम बात करें तो ये कितना है? 2। अब आपसे बोल रहा है कि ये खाली करने वाला है, खाली करने वाला मतलब ये 2 भरने वाले हैं और ये खाली करने वाला है। तीनों पाइप को अगर एक साथ खोला जाता है लेकिन 4 घंटे बाद बी को बंद कर दिया जाता है, तीनों को A plus B plus C। इसका मतलब है 4 आपका जा रहा है, 3 भी आपका जा रहा है, 2 आपका आ रहा है, तो यहां पर नेट कितना मिल रहा है? 5। तो 2 घंटे के लिए अगर इनको 4 घंटे बाद बंद कर दिया 4, तो कितनी यूनिट होगी? 20 यूनिट हो चुकी कंप्लीट। क्लियर? बची कितनी? 48। अब 48 यूनिट आपकी बची, 48 में सॉरी 28 बची है, 28 बची है। कितनी बची है मेरे भाई? 28। अब आप देखिए यहां पर क्या दिया गया है, आपसे बोला गया कि पाइप बी को बंद कर दिया जाता है, तो आप बी को बंद कर देते हो मेरे भाई, ए और सी तो ओपन है, ये तो 4 इसमें डालेगा तो ये 2 निकाल देगा, कुल मिला के 2 हमें मिल रहा है। तो कह रहा है टाइम कितना लगेगा, तो 28 अपॉन 2 कितना लगेगा? 14 आवर्स। अब इसे 14 घंटे और लग जाएंगे। तो कह रहा है कि खाली टंकी कितने समय में पूरी तरह भर जाएगी, खाली टंकी तो 14 वो है और 4 घंटे ये लग रहे थे, है ना भाई, 4 घंटे तो यहां तक लगे थे हमें, और खाली टंकी कितने समय में पूरी तरह भर जाएगी। अब कितने समय की अगर बात करो तो यार ये तो टोटल चार घंटे यहाँ तक थे, उसके बाद में आपको दो के हिसाब से वहाँ लग रहे हैं। आपने बी को कर दिया बंद, बी बंद कर दिया तो ए और सी ओपन है, चार ये डाल रहा है, दो निकाल रहा है, दो आपका घंटे का बच रहा है, यहाँ पर चौदह घंटे आंसर आ जाएगा। क्या हो गया भाई, डी ऑप्शन आंसर हो गया। अगर ये पूरा निकालते तो चार घंटे इसके भी ऐड होते तो अट्ठारह घंटे, सॉरी पूरी तरह कितने में हो जाएगी अट्ठारह, ए ऑप्शन टोटल टाइम दिया है ना ये, तो चार घंटे यहाँ तक और चौदह ये, टोटल कितने में भर जाएगी अट्ठारह घंटे में। अगर आप पूछे ना अब जो शेष है कितने में भर जाएगी तब चौदह घंटे होता। ठीक है, चलिए जरा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। <coughs> क्या बोला गया, A tank is filled in 4 hours by three pipes A, B and C. The pipe C is uh, one and a half times as fast as B and B is three times as fast as C uh, as A. How many hours will pipe A alone take to fill the tank? एक टैंक को तीन पाइप ए बी सी चार घंटे में भर सकते हैं, इस लाइन को ध्यान रखना। सी पाइप बी से डेढ़ गुना तेज है, सी है वो पाइप बी से डेढ़ गुना तेज है, मतलब एक है तो ये डेढ़ है, तो ये दो है तो वो तीन है। तो ए और बी की बात कर लें तो बी है वो ए से तीन गुना तेज है, बी ए से तीन गुना तेज है। तो हम ए बी सी निकाल दें, ए बी सी निकालें तो ये कितना हो गया टू, ये सिक्स और ये कितना हो गया नाइन, ये आ गया हमारे पास। तो हमारे पास टोटल अगर कैपेसिटी आपको निकालनी है, आप खुद देखिए ना, two plus six plus nine और मल्टीप्लाई बाई कितना आ जाएगा, two plus six by nine और मल्टीप्लाई बाई कितना है फोर। ये कितना हो गया भाई, आपने कहा सर एट, ये हो गया सेवनटीन मल्टीप्लाई बाई फोर कितना हो गया सिक्सटी एट, टोटल कितना है सिक्सटी एट। पाइप ए कितने घंटे में भर देगा, तो पाइप ए की बात कर रहे हो, इसका मतलब सिक्सटी एट को एफिशिएंसी टू के हिसाब से भरेगा तो थर्टी फोर आवर्स ले लेगा। सिंपल क्वेश्चन है, जो टाइम एंड वर्क में प्रोसेस किया था बस उसी प्रोसेस को, लेकिन यहां पर खाली करने वाले नल को ध्यान रखना है। ओके, चलिए आगे चलते हैं और इस क्वेश्चन को बताइए जल्दी से, इसका आंसर क्या है। बोला क्या है, pipe A and B can empty a full tank in 36 and 45 minutes respectively, whereas point pipe C alone can fill the tank in 15 minutes. B and C are open together for 15 minutes and then both are turned off and A is opened. Pipe A will empty the tank in, आपसे क्या बोल रहा है, पाइप ए और बी एक टैंक को क्रमशः 36-45 मिनट में खाली कर सकते हैं, जबकि पाइप सी अकेले 15 मिनट में भर सकता है। बी और सी को एक साथ 15 मिनट के लिए खोला जाता है, फिर दोनों को बंद कर दिया जाता है, फिर ए को खोला जाता है। तो पाइप ए टंकी को खाली कर देगा, कितने मिनट में खाली कर देगा। क्वेश्चन समझना।
ए यहां पर कितना दिया 36, बी यहां पर कितना दिया 45, सी यहां पर कितना दिया 15। जहां पर 45 का डिवाइड हो रहा है वहां पर 15 का भी होगा। हमने कहा 180, जब ये 180 है तो आप बात बताइए ये कितना होगा, आपने कहा सर 5, ये कितना होगा 4, और ये कितना होगा आपने कहा सर 12। ठीक है, अब एक चीज बताओ, ये दोनों है खाली करने वाले और ये है भरने वाला, तो आपसे बोला क्या जा रहा है, ये टंकी है, पूरा प्रोसेस समझते हैं, ये टंकी है। अब ऐसे बना लिया करो यार, कोई ज्यादा इसमें टाइम नहीं लगता, चीजें एकदम क्लियर हो जाती है। कह रहा है बी और सी को एक साथ 15 मिनट के लिए खोला जाता है, ये बी है और ये सी है। देखिए बी 4 खाली कर रहा है और सी ये 4 खाली कर रहा है और सी क्या कर रहा है 12 डाल रहा है। कुल मिला के 8 लीटर पानी जाएगा, जाएगा कुछ भी कर लो। कितने मिनट के लिए, 15। तो 15 मिनट में 8 के हिसाब से कितना पानी चला गया, 120 लीटर चला गया। फिर दोनों को बंद कर दिया जाता है और एक को खोल दिया जाता है, दोनों को बंद कर दिया जाता है और एक को खोल दिया जाता है। तो सोचो अब दोनों को बंद कर दिया, टंकी पूरी खाली थी, उस खाली टंकी में जब हम इन दोनों को ओपन किया तो इतना पानी गया। अब ए को जो ही खोला, ए को ओपन किया, ए काम करेगा तो ए क्या हवा निकालेगा क्या, ए क्या करेगा, ए तो जो भरा हुआ पानी है उसी को निकालेगा। तो ए इसी को निकालना, ए की नेगेटिव एफिशिएंसी है और नेगेटिव कितना 5। अब ये ए को जो ओपन किया, ए कहेगा क्या करूं मैं बताऊं, है ना, भर तो मैं सकता नहीं, हमें है उसको निकाल दूंगा। तो ए ने किस पर काम करना स्टार्ट कर दिया, इस पर। तो टाइम कितना हो गया 120 अपॉन कितना आ गया 5, 24। क्लियर, 24 मिनट, 24 मिनट लगाएगा खाली करके काम तमाम। ओके, इजी क्वेश्चन है, समझना आप इसको। चलिए आगे चलते हैं और इसको बताइए जरा क्या कह रहा है। Tap P can fill a cistern in 6 hours and tap Q can empty the full cistern in 10 hours. If both taps P and Q are kept open simultaneously, then in how many hours will the empty cistern be completely full? Null P किसी टंकी को 6 घंटे भर सकता है, Q भरी हुई टंकी को 10 घंटे में खाली कर सकता है। यदि P और Q दोनों को एक साथ खोला जाता है तो खाली टंकी कितने घंटे में भरेगी? P 6 घंटे में भर सकता है, Q है वो आपका 10 घंटे में खाली कर सकता है। ये एक्चुअल में कितना है 30। तो मेरे भाई ये 5 है भरने वाला है और ये 3 है खाली करने वाला है। तो P और Q को जब मैं रखता हूं तो 5 भरेगा, 3 खाली करेगा, 2 यहां जाएगा।
ठीक है, इसका मतलब टाइम कितना है, 30 वाले को 2 के हिसाब से 15 घंटे में आप क्या कर दोगे, टंकी को भर दोगे। ए ऑप्शन आपका आंसर है। कौन सा है? A option. एकदम आसान क्वेश्चन, सिंपल वाले क्वेश्चन है। चलिए इस क्वेश्चन को भी फटाफट देखिए जरा क्या बोला है। Two pipes can fill a tank in 15 hours and 4 hours respectively, while a third pipe can empty it in 12 hours. How long will uh, it take to fill the empty if all the three pipes are open simultaneously? दो पाइप क्रमशः 15 घंटे 4 घंटे में टैंक को भर सकते हैं, तीसरा 12 घंटे में खाली कर सकता है। दो पाइप, ए है वो 15 घंटे में, बी है वो कितने घंटे में, 4 घंटे में, ठीक है, सी है वो कितने घंटे में, 12 घंटे में। क्लियर? ये प्लस और प्लस, ये माइनस। हमने यहां पर देखा ये कितना है 60, इसके बाद में ये कितना हो गया 4, ये कितना हो गया 15, ये कितना हो गया 5। क्लियर है? समझना। आपसे केवल तीनों पाइप को साथ में खोल दिया जाए तो इसका मतलब ए प्लस बी और प्लस का सी। ओके, आपने देखा कि यहां पर कितना जा रहा है, ये 4 भर रहा है, ये 15 भर रहा है, ओके, और ये कितना हो रहा है माइनस का 5, 15 आपका भर रहा है और माइनस का 5, कुल मिला के कितना हो रहा है अभी 14, कितना हो रहा है 14। तो कह रहे तीनों पाइप को एक साथ अगर आ, खोला जाता है तो टैंक भरने में समय तो 60 और इसके नीचे कितना कर दो 14, तो 30 अपॉन कितना आ गया 7, इतना टाइम लगेगा, 30 अपॉन 7। ओके, बी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। एकदम आसान आसान क्वेश्चन है, देखिए सिंपल क्वेश्चन है। आपसे क्या बोला है, pipe A B and C can fill an empty tank in 30 by seven hours if all the three pipes are open simultaneously. A and B are filling pipe and C is an emptying pipe. Pipe A can fill the tank in 15 hours and pipe C can empty it, it in 12 hours. In how many hours can pipe B alone uh, fill the empty tank? Pipe ABC 30 by 7 hours में एक टैंक को, एक खाली टैंक को भर सकते हैं। तो ये A plus B plus C है, ये 30 बाई सेवन आवर्स में भर सकते हैं। तीनों पाइप एक साथ खुलते हैं, ए और बी भरने वाले पाइप है, सी खाली करने वाला है। ए टैंक को 15 घंटे में भर सकता है, ए भर सकता है 15 घंटे में, और टैंक सी, जो पाइप सी टैंक को 12 घंटे में खाली कर सकता है, 12 घंटे में खाली कर सकता है। तो भाई ये कितना हो गया, आपने कहा सर ये हो जाएगा 60।
ये टोटल डिवाइड करोगे तो ये कितना हो गया 14, इसको करोगे तो ये कितना हो गया 4, ये कितना हो गया 5। अब देखिए ये भरने वाला है, ये खाली करने वाला है। आपको पता है a plus B plus C इसके टोटल कितना है 14। ए की वैल्यू कितनी है आपने कहा सर 4, बी की वैल्यू नहीं पता, सी की वैल्यू माइनस का 5 इक्वल्स टू कितना 14। इधर जाओगे तो बी की वैल्यू कितनी आ गई, आपने कहा सर ये हो गया 19 माइनस 4 कितना मिल गया 15। तो बी अकेला टैंक को कितने समय में भर सकता है, खाली टैंक को, तो टाइम किसका बी का, तो 60 अपॉन 15 कितना आ गया भाई 4, 4 आपका आंसर है। बताइए डी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है, अच्छा क्वेश्चन है। चलिए इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन और फटाफट देखिए क्या होगा। Pipe A B C can fill a tank in 15, 30 and 40 hours respectively. Pipe A B C are opened at 6 AM, 8 AM and 10 AM respectively on the same day. When will be the tank be full? Pipe A B C क्रमशः A B C 15 घंटे, बी कितना 30 घंटे और सी कितना 40 घंटे। ठीक है, 40 घंटे। आपने क्या किया, यहां पर आपने देखा कि ये टोटल कितना हो गया 120, तो भाई 8 आ जाएगा, ये कितना हो गया 4 और ये 3 हो गया, तीनों भरने वाले। पाइप एबीसी को उसी दिन क्रमशः सुबह 6 बजे, एक तो 6 बजे, एक 8 बजे और एक 10 बजे। ठीक है, 6 बजे आपने इसको ओपन किया, एबीसी को उसी दिन 6 बजे, 8 बजे, 10 बजे खोला जाता है। पहले एक को खोला और फिर इसके साथ इसको खोल दिया, फिर तीनों कितने बजे खुल गए, इतने बजे खुल गए। आप यहां पर देखिए इसकी जो एफिशिएंसी कितनी है 8 है, यहां पर 8 प्लस 4 टोटल कितना आ गया 12। तो ये इतना इतना पानी भर चुके, ठीक है भाई, पर आवर इनका इतना है। तो सोचो कि अगर टोटल अगर एफिशिएंसी की बात करें यहां से यहां के दौरान, 2 घंटे के दौरान, 6 से 8 बजे के दौरान, तो ए काम कर रहा था, तो ए ने कितना किया, आपने कहा सर ए की जो वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी, 8 इंटू टू कितना हो गया 16। ठीक है, यहां से यहां तक की अगर हम बात करें तो इसकी वैल्यू कितनी हो गई आगे 2 घंटे की, 12 इंटू टू कितना हो गया 24। तो रिमेनिंग कितना है, अब बच्चा कितना है, ठीक है, शेष कितना है। तब आपने कहा कि सर शेष की बात करते हो तो हम 120 में से क्या घटाएंगे, ये तो कितना हो गया 24, और क्या घटाएंगे 16। कहने का मतलब है हमारे पास टोटल कितना बचा 80। इस 80 को सर फिल करना है 10 बजे के बाद में। तो यहां से जो टाइम है वो कितना लगेगा, आपने कहा सर 80 अपॉन इनकी एफिशिएंसी कितनी होगी 15। इसको जब हमने डिवाइड किया पाँच पचहत्तर और फाइव बाई फिफ्टीन, तो फाइव आवर एंड ट्वेंटी मिनट कितने बजे से, 10 बजे से। इसका मतलब ये हुआ कि यहां से अगर इसमें 5 घंटे और 20 मिनट अगर मैं इसमें ऐड कर दूं तो कितना हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा तीन बजकर और ट्वेंटी मिनट यानी पीएम वाला ये टाइम हो जाएगा, है ना, 3:20। ए ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। ऐसा सेम क्वेश्चन मैं पीछे आपको करवा भी चुका हूं, फटाफट इसको देख लीजिएगा जरा। क्लियर है? चलिए तो मेरे भाई हमने इस वीडियो में टोटल, अ, 50 क्वेश्चन थे और यहाँ तक यानी, अ, इस वीडियो तक 50 क्वेश्चन थे। ओके, तो दोस्तों यहाँ तक इस वीडियो में टोटल 25 क्वेश्चन थे, यानी हमने 50 क्वेश्चन pipe & cistern के कंप्लीट कर लिए हैं। I think.